Welcome back to my YouTube channel Gyan tech series. Friend, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप चाहते हैं कि मैं अपने मोबाइल पर दो दो विंडो के साथ काम करूं तो कैसे आप उस चीज़ को इनेबल करेंगे। बस आपको मैं एक सेटिंग बताऊंगा जिससे आप दो दो मल्टी विंडो एक साथ यूज कर सकेंगे। कैसे, पहले मैं आपको डेमो दिखा देता हूं। आपको मैं सबसे पहले दिखाऊंगा स्क्रीनशॉट। आपको ये रहा ये बटन, आपके मोबाइल पर एक बटन होती है बीच बैक वाली, बीच में मिनिमाइज़ की और लेफ्ट साइड में एक बटन होती है। इसको आप प्रेस करना है। प्रेस कैसे करना है, जैसे कि यहाँ पर मैं अपने Facebook एप्लीकेशन को ओपन कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं उस बटन को देखे वो ओपन हो रहा है Facebook, और इस बटन को मैं यहाँ पर क्लिक करके ये देख क्लिक करूँगा, देख सकते हैं कि ऊपर एक मेरा विंडो ओपन हो गया है, नीचे मेरी अलग चीज़ यहाँ पर चल रही है। तो इसे, इसे इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं स्प्लिट स्क्रीन व्यू एक्शन। अब आपको स्प्लिट स्क्रीन व्यू एक्शन को इनेबल कैसे करना है इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है, अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन घंटी को प्रेस कर लें। अब आ जाते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर स्प्लिट स्क्रीन व्यू एक्शन को इनेबल करने के लिए। तो आपको आना होगा अपने मोबाइल की सेटिंग पर। यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। आपको करना क्या है, यहाँ पर जाना है नीचे, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा एडवांस फीचर। आपको सिंपली से एडवांस फीचर पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। आपको करना क्या है, आपको जाना है मल्टी विंडो पर, और मल्टी विंडो पर जैसे जाएंगे सबसे ऊपर एक ऑप्शन मिलता है आपको स्प्लिट स्क्रीन व्यू एक्शन। ऊपर आप देख सकते हैं, इसका निशान देख सकते हैं, लिखा है split screen view action, press and hold the return key to change the current as from full screen to slip split screen view. आपको यहाँ से इसको ऑन कर देना। जैसे आप ऑन कर देंगे तो ये इनेबल हो जाएगा। फिर इसके बाद इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैंने बताया है आपको स्प्लिट, जो, जो अब आप बताएं स्प्लिट स्क्रीन व्यू एक्शन का, ऐसे इनेबल करके आप मल्टी वीडियो बना सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया तो एक लाइक करना, चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन घंटे को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगा। तो फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching, take care.